नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Shorthand Team पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में दैनिक जागरण की सम्पादकीय से 446 शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग लेने वाले हैं। इसे हम दो अलग-अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में 80 की स्पीड में, तो दूसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग 100 की स्पीड में लेने वाले हैं। अगर आपको इस डिक्टेशन के पीडीएफ की ज़रूरत है या इसमें आए हुए महत्वपूर्ण शब्दों के आउटलाइंस को जानना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लें। ग्रुप का लिंक इसी वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो 80 की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा 5 सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। यह न केवल उल्लेखनीय है बल्कि प्रशंसनीय भी कि संसद के बजट सत्र के पहले सप्ताह राज्यसभा में 100% कामकाज हुआ। उच्च सदन का इस तरह बिना बाधा चलना इसलिए स्वागत योग्य है क्योंकि ऐसा अब बहुत कम देखने को मिलता है। सच तो यह है कि हाल के समय में लोकसभा से अधिक हंगामा राज्यसभा में देखने को मिला है और वह भी इस मान्यता एवं अपेक्षा के बावजूद कि उच्च सदन में कहीं अधिक धीर गंभीर चर्चा होनी चाहिए और उसे सार्थक बहस के मामले में अन्य विधानमंडलों के लिए उदाहरण पेश करना चाहिए। एक ऐसे समय जब संसद हंगामे, शोर शराबे और न चलने के लिए अधिक जानी जाने लगी हो, तब राज्यसभा में सही ढंग से कामकाज होने का महत्व इसलिए और अधिक बढ़ जाता है क्योंकि इसका अंदेशा था कि 5 राज्यों के विधानसभा चुनावों के चलते पक्ष विपक्ष में तकरार होगी। अंदेशा यह भी था कि कहीं विपक्षी दल सरकार को घेरने के नाम पर पिछले सत्रों की तरह पुराने मुद्दों को उछालने का काम ना करने लगें। पैरा।
ऐसा लगता है कि विपक्ष को यह समझ आया कि पिछले सत्रों में उसने व्यर्थ में जो हंगामा किया और संसद के कामकाज को जानबूझकर बाधित किया, उससे उसे कुछ हासिल नहीं हुआ। सच्चाई जो भी हो, यह समझा जाना चाहिए कि संसद बहस के लिए है, न कि नारेबाजी के लिए। यह काम तो सड़क की राजनीति का है। इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि पिछले सत्रों में किस तरह संसद के दोनों सदनों में किस्म किस्म के नारे वाली तख्तियां लहराई जाती थीं और सदन चलाने की सारी जिम्मेदारी सत्ता पक्ष पर डालकर संसद परिसर में धरना प्रदर्शन किया जाता था। इस सब से न केवल संसद की गरिमा गिरती थी, बल्कि राष्ट्र के समय और संसाधन की बर्बादी भी होती थी। यह सही है कि संसद की कार्यवाही चलाना सत्ता पक्ष की जिम्मेदारी है, लेकिन इसका यह अर्थ नहीं कि विपक्ष हंगामा करने पर अड़ा रहे और सदन न चलने का दोष सरकार पर मढ़ता रहे। संसद तभी सही तरह से चल सकती है जब सत्ता पक्ष के साथ विपक्ष भी अपनी जिम्मेदारी का परिचय देगा। यदि विपक्ष राष्ट्रीय महत्व के प्रत्येक विषय पर प्रश्न पूछने को तैयार दिखे तो सत्ता पक्ष को भी उनका उत्तर देने के लिए तत्पर रहना चाहिए। इसमें हर्ज नहीं कि पक्ष-विपक्ष में तीखी बहस और नोक-झोंक हो, लेकिन यदि संसद में केवल हंगामा होगा तो फिर वह जनता की आकांक्षाओं पर खरी नहीं उतर सकती।
अच्छा यह होगा कि बजट सत्र के पहले हफ्ते राज्यसभा में बिना बाधा जो कामकाज हुआ वह एक नजीर बने। इसी के साथ कोशिश यह भी होनी चाहिए कि संसद में बहस का स्तर ऊंचा उठे। इससे ही लोकतंत्र सशक्त होगा। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 100 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। यह न केवल उल्लेखनीय है बल्कि प्रशंसनीय भी कि संसद के बजट सत्र के पहले सप्ताह राज्यसभा में 100 प्रतिशत कामकाज हुआ। उच्च सदन का इस तरह बिना बाधा चलना इसलिए स्वागत योग्य है क्योंकि ऐसा अब बहुत कम देखने को मिलता है। सच तो यह है कि हाल के समय में लोकसभा से अधिक हंगामा राज्यसभा में देखने को मिला है और वह भी इस मान्यता एवं अपेक्षा के बावजूद कि उच्च सदन में कहीं अधिक धीर गंभीर चर्चा होनी चाहिए और उसे सार्थक बहस के मामले में अन्य विधानमंडलों के लिए उदाहरण पेश करना चाहिए। एक ऐसे समय जब संसद हंगामे, शोर शराबे और न चलने के लिए अधिक जानी जाने लगी हो, तब राज्यसभा में सही ढंग से कामकाज होने का महत्व इसलिए और अधिक बढ़ जाता है क्योंकि इसका अंदेशा था कि पांच राज्यों के विधानसभा चुनावों के चलते पक्ष विपक्ष में तकरार होगी। अंदेशा यह भी था कि कहीं विपक्षी दल सरकार को घेरने के नाम पर पिछले सत्रों की तरह पुराने मुद्दों को उछालने का काम न करने लगें। पैरा। ऐसा लगता है कि विपक्ष को यह समझ आया कि पिछले सत्रों में उसने व्यर्थ में जो हंगामा किया और संसद के कामकाज को जानबूझकर बाधित किया, उससे उसे कुछ हासिल नहीं हुआ।
सच्चाई जो भी हो, यह समझा जाना चाहिए कि संसद बहस के लिए है, न कि नारेबाजी के लिए। यह काम तो सड़क की राजनीति का है। इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि पिछले सत्रों में किस तरह संसद के दोनों सदनों में किस्म किस्म के नारे वाली तख्तियां लहराई जाती थीं और सदन चलाने की सारी जिम्मेदारी सत्ता पक्ष पर डालकर संसद परिसर में धरना प्रदर्शन किया जाता था। इस सब से न केवल संसद की गरिमा गिरती थी, बल्कि राष्ट्र के समय और संसाधन की बर्बादी भी होती थी। यह सही है कि संसद की कार्यवाही चलाना सत्ता पक्ष की जिम्मेदारी है, लेकिन इसका यह अर्थ नहीं कि विपक्ष हंगामा करने पर अड़ा रहे और सदन न चलने का दोष सरकार पर मढ़ता रहे। संसद तभी सही तरह से चल सकती है जब सत्ता पक्ष के साथ विपक्ष भी अपनी जिम्मेदारी का परिचय देगा। यदि विपक्ष राष्ट्रीय महत्व के प्रत्येक विषय पर प्रश्न पूछने को तैयार दिखे तो सत्ता पक्ष को भी उनका उत्तर देने के लिए तत्पर रहना चाहिए। इसमें हर्ज नहीं कि पक्ष-विपक्ष में तीखी बहस और नोकझोंक हो, लेकिन यदि संसद में केवल हंगामा होगा तो फिर वह जनता की आकांक्षाओं पर खरी नहीं उतर सकती। अच्छा यह होगा कि बजट सत्र के पहले हफ्ते राज्यसभा में बिना बाधा जो कामकाज हुआ वह एक नजीर बने। इसी के साथ कोशिश यह भी होनी चाहिए कि संसद में बहस का स्तर ऊंचा उठे। इससे ही लोकतंत्र सशक्त होगा। स्टॉप।